सब्सक्राइब कीजिए heal with doctor YouTube channel को, साथ ही बेल आइकन भी दबाएँ ताकि आप लेटेस्ट हेल्थ रिलेटेड वीडियोस सबसे पहले देख सकें।
हेलो एवरीवन, सो आज की वीडियो में हम उस टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिस टॉपिक पे अक्सर डॉक्टर्स वीडियोस बनाना पसंद नहीं करते, symptoms ऑफ फिस्टुला यानी लक्षण फिस्टुला के। तो फिस्टुला बेसिकली होता क्या है? ये एक तरह का एबनॉर्मल कनेक्शन है या फिर एक एक नॉर्मल पाइप है जो हमारी दो चीज़ों को जोड़ता है। कहने का मतलब हम इस वीडियो में बात करेंगे एनल फिस्टुला के बारे में। तो एनस जहाँ पे ख़त्म होती है और जहाँ से स्किन हटती है, मतलब स्किन का आखिरी पार्ट और जो एनस है उसको एक ट्यूब कनेक्ट करती है, एक स्ट्रक्चर कनेक्ट करता है जिसको बोलते हैं हम फिस्टुला। तो अगर इसमें किसी भी तरह की कोई भी इरिटेशन हो जाए या किसी तरह का कोई इन्फेक्शन हो जाए तो उस वजह से ये कनेक्शन जो है वो बिगड़ जाता है, जिस वजह से हमें कुछ लक्षण देखने को मिलते हैं जो आज की वीडियो में हम बात करेंगे। सबसे पहला लक्षण इसको देखने का मिलता है वो है दर्द होता है हमें बहुत ज़्यादा हमारी बटक एरिया में, यानी हमारे हिप्स में दर्द होगा, साथ साथ हमारे एनल रीजन यानी एनस के आसपास दर्द होगा और वहाँ पे सूजन हो जाएगी, जिस वजह से ना हम एक जगह पे ढंग से बैठ पाएंगे ना उठ पाएंगे। इसी के बाद इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। जैसे कुछ लोगों ने मुझे लास्ट वीडियो में पूछा था फिस्टुला का क्या कॉज होता है, तो देखिए फिस्टुला एक तरीके से एक एबनॉर्मल कनेक्शन है। अगर इसके अंदर किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो जाए या वहाँ पे हाइजीन क्लियर ना हो तो उस वजह से भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है। तो और अगर कोई इंजरी हो गई हो या फिर आपको कोई चीज़ वहाँ पे टच हो गई हो, इस वजह से भी वहाँ पे फिस्टुला जो है वो बन सकता है। इसके बाद अगर फिस्टुला है तो जैसे मैंने बताया पेन होगा, स्वेलिंग होगी, वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा दर्द और सूजन के साथ साथ आपको बार बार जो है वहाँ पे इन्फेक्शन होगा, वहाँ पे पस बनने लगेगी जो आपको बहुत ज़्यादा बैठने उठते वक्त परेशान करेगी। इसी के साथ साथ आपके डाइजेशन में दिक्कत होगी, आपको स्टूल पास करने में या फिर आपको शौच करने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी। इसी के साथ आपको पूरे टाइम उसके आसपास की जो स्किन है वो इरिटेशन रहेगी, वहाँ पे ईचिंग होगी, बेचैनी होगी आपको पूरे टाइम। तो ऐसे केसेस के अंदर अगर आपको किसी भी तरह का इसके अंदर से लक्षण देखने को मिले तो आप जल्द से जल्द अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें, क्योंकि अगर आपको इसके आसपास की स्किन में जो आपको इमेज दिखाई है, इस एरिया के आसपास की अगर स्किन में आपको बहुत इरिटेशन हो रही है, खुजली हो रही है पूरे टाइम, या फिर वहाँ से ब्लड आ रहा है, या फिर वहाँ से आपको बहुत स्मेली डिस्चार्ज हो रहा है, तो ऐसे केस में तभी की तभी आप अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें। ये कंडीशन वर्स्ट हो जाती है कि अगर इस कंडीशन के साथ आपको हाई फीवर भी हो, जो कि आपको किसी भी वजह में किसी भी रिपोर्ट में ना आ रहा हो। तो चार चीज़ों का ध्यान रखना है।
पहला, अगर स्मेली डिस्चार्ज है, दूसरा पस निकल रही है, तीसरा ब्लड निकल रहा है, या चौथा ज़रूरत से ज़्यादा वहाँ पे खुजली, लालपन, सूजन कुछ भी हो रहा है तो जल्द से जल्द अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें, क्योंकि इस कंडीशन में आपको उठते बैठते वक्त काफ़ी तकलीफ़ हो सकती है, साथ साथ आपको स्टूल पास करते हुए भी बहुत ज़्यादा पेन हो सकता है। कमेंट सेक्शन में बताएं आपको कौन सा सिम्टम परेशान कर रहा है, और अगर आपको ये सिम्टम्स कोई भी देखने को मिल रहे हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आज ही एक्सपर्ट डॉक्टर्स के साथ अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराएं ताकि बिना सर्जरी के इसका इलाज किया जाए। अच्छा, कुछ लोग इसको पाइल्स समझ लेते हैं, तो प्लीज़ इसे पाइल्स ना समझिए। पाइल्स एक अलग दिक्कत है, यानी आपको इन दोनों में बहुत ही फ़र्क मिलता है। आने आने वाली वीडियोस में मैं दोनों के बीच में एक फ़र्क ज़रूर आपको डिस्टिंग्विशिंग वीडियो बना के दूंगा। Thank you so much. Comment section में जाकर जल्द से जल्द अपने डाउट पूछिए, व्हाट्सएप पे जाके अपॉइंटमेंट बुक कराइए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।
तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। साथ ही कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स बताएं मुझे, ताकि मैं उन्हें बहुत जल्दी से जल्दी क्लियर कर पाऊँ। Thank you and wish you a very happy and healthy life ahead.